नेपाल के upcoming matches Nepal versus UAE जो कि 18 अक्टूबर का होगा। ये एसीसी अंडर 19 के मैचेस है दोस्तों। अभी नेपाल की अंडर 19 टीम ने बहरीन के अंडर 19 टीम को बहुत ही तगड़े वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ हराया है। क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ नेपाल के जो प्रेसिडेंट है चतुर चंद बहादुर जी ने, उन्होंने कहा है कि नेपाल की गवर्नमेंट को नेपाल के क्रिकेट की फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान देना चाहिए। अभी नेपाल में एक गौतम बुद्ध स्टेडियम बनाया जा रहा है। देखिए दोस्तों, ये आप भी जानते होंगे कि नेपाल में जो क्रिकेट स्टेडियम से अभी उतने बड़े नहीं है और ना ही उनका इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा है जिसमें इंटरनेशनल मैचेस कराए जा सके। लेकिन फिर भी आईसीसी ने world cup T twenty world cup 2024 के लिए नेपाल को एक बड़ी होस्टिंग दी है। ये होस्टिंग क्या है दोस्तों, आपको बताते हैं। एशियन सब रीजनल जो क्वालिफायर्स के फाइनल होंगे यहाँ पे नेपाल में ही होंगे, जो कि 30 अक्टूबर से लेकर 9 नवंबर तक चलेंगे। और इसमें जो टॉप की जो टू टीम फाइनलिस्ट होंगी वो आगे क्वालिफाई करेगी इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के अगले क्वालिफायर के राउंड में दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे नेपाल के जो मैचेस होंगे उसका शेड्यूल भी आ गया है। 30 अक्टूबर को नेपाल और सिंगापुर का मैच होगा। मैं केवल नेपाल के मैचेस बता रहा हूँ, इनमें काफ़ी देश भी है, बहरीन भी है, ओमान भी है। तो 30 अक्टूबर को नेपाल और सिंगापुर के मैचेस होंगे। 31 अक्टूबर को नेपाल और मलेशिया के मैचेस है और सेकेंड नवंबर को नेपाल और ओमान के मैच है। ये टी ट्वेंटी मैच होंगे वर्ल्ड कप 2024 के लिए, जिसमें 20 टीम क्वालिफाई करेगी। 12 टीम तो डायरेक्टली क्वालिफाई कर चुकी है आईसीसी रैंकिंग के हिसाब से। और ये जो मैचेस होंगे ICC T twenty world cup West Indies और अमेरिका में खेले जाएंगे। इसके लिए ही सब रीजनल क्वालिफायर्स हो रहे हैं, तो इसके मैचेस नेपाल को होस्ट करने को दिया है। अब नेपाल यहाँ से अगर फाइनलिस्ट बन के जाते हैं तो इसको आगे मौका मिलेगा। क्या पता नेपाल 2024 के वर्ल्ड कप में भी क्वालिफाई कर जाए और बड़ी बड़ी टीमों के साथ इनको खेलने का मौका मिलेगा दोस्तों। दोस्तों आप क्या सोचते हो, आप कमेंट में बता सकते हैं।